सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet number 14 discuss कर रहे हैं। class 8 की worksheet है, subject है science. डेट है इस worksheet की 2 सितंबर 2021। टॉपिक है मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, धातु और अधातु। तो देखिए बच्चे, यहाँ पर एक टेबल भी दी हुई है, पहले हम यहाँ पढ़ लेते हैं। Many substances are found around us, बहुत से पदार्थ हमारे चारों ओर पाए जाते हैं। What would you do if we ask you to separate these substances into metals and non-metals? आप क्या करेंगे यदि आपसे इन पदार्थों को धातु, धात्विक और अधात्विक में बांटने के लिए कहा जाए। Perhaps the things that are solid and shiny, you will call them metals. शायद जो चीज़ आपको ठोस या चमकदार दिखाई देती है उसे आप धातु कहेंगे। Today we will divide them into two different groups based on their appearance and hardness. आइए हम उसको दो समूह में बांटते हैं, उसकी दिखावट जो उसकी अपीयरेंस है और उसकी कठोरता के आधार पर। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। यहाँ से पहले ये टेबल भी दी हुई है हमें, ये भी देखेंगे आगे, फिर worksheet भी देखेंगे। ऑब्जेक्ट और मटेरियल दिए हुए हैं यहाँ पर, iron, coal, sulphur, aluminium, copper. यहाँ पर आपसे अपीयरेंस पूछी है कि वो शाइनी है या डल है, तो ये आपको करना है। जैसे आयरन की तो डल होती है, ठीक है, और एल्यूमिनियम की शाइनी होती है, तो उस तरीके से ही आपको ये सब ढूंढ के अपने आप करना है। हार्डनेस और वेरी हार्ड, not hard बताना इसमें। आयरन तो जो होता है बच्चों लोहा, वेरी हार्ड होता है, ठीक है। कोयला जो होता है वो भी हार्ड होता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये सब करने हैं, आप अपने आप करेंगे ये। अब मैं आगे पढ़ाती हूँ। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल्स, धातु की जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है, भौतिक गुण है, वो हम देखेंगे। पहला है hardness. Most metal are hard in nature, अधिकतर जो धातु हैं वो प्रकृति में कठोर हैं। A few expectation like sodium and potassium, अगर हम सोडियम और पोटेशियम की बात करें तो वो सॉफ्ट मेटल है। Which can be cut with a knife, जिन्हें छुरी से भी काटा जा सकता है, चाकू से काटा जा सकता है। नंबर 2 है डक्टिलिटी, तन्यता। The properties of metals by which they can be drawn into thin wire, धातु का ऐसा गुण जिसके द्वारा उसे खींचकर तार में बदला जा सकता है, जैसे एग्जाम्पल कॉपर को, गोल्ड सोने को, सिल्वर चांदी को या आयरन लोहे को। 3 देखते हैं सॉलिड, ठोस, वो उसकी एक प्रॉपर्टी है। Most metals except mercury, mercury को छोड़ दें तो अधिकतर मेटल जो है are solid at room temperature, room के टेम्परेचर पर सभी ठोस होते हैं। Mercury is found in a liquid state at room temperature, mercury जो है वो, अ, कमरे के अंदर के तापमान पर लिक्विड स्टेट में रहती है, लिक्विड जैसे द्रव अवस्था में रहती है and can be used in thermometer और वो थर्मोमीटर में उसका यूज़ किया जाता है। फोर है malleability. Let us understand the concept of malleability through an activity. अब हम इसको एक्टिविटी को आघात वर्धन, वर्धनीयता बोलते हैं बच्चों इसे, तो उसको हम देखते हैं कि एक्टिविटी के थ्रू रिक्वायरमेंट क्या है। आयरन नेल चाहिए आपको, लोहे की कील, एल्यूमिनियम वायर, कॉपर वायर, इनके तार चाहिए एल्यूमिनियम कॉपर के, कोल कोयला चाहिए, पेंसिल लीड चाहिए आपको, कार्बन रोड चाहिए और हैमर हथौड़ी चाहिए, ठीक है। Be very careful while doing this activity और you can ask your father, elder brother और sister do you this for you. आप बहुत सावधानी से एक्टिविटी करें और आप अपने बड़ों को अपने सलाह ले सकते हैं, जैसा आप अपने घर में अपने मम्मी की, पापा की, बड़े भाई या बहन की सलाह ले सकते हैं, उनसे ये एक्टिविटी उनकी हेल्प ले सकते हैं या उनसे पूछ सकते हैं ये, ठीक है, कि कैसे करना है, ये मतलब क्या है। जैसे collect all the above material, आपको ये सारे जो मटेरियल्स हैं ये आपको इकट्ठे करने हैं। Beat these materials one by one by a hammer, और एक हथौड़ी से एक एक करके इन्हें पीटना है। Based on your observation fill the given table, और अपने ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग बच्चों जैसा आप सोचते हो उसके अकॉर्डिंग आपको ये टेबल फिल करनी है। जैसे आयरन नेल के बारे में लिखा हुआ है, जो लोहे की कील होती है, does it become flat और broken into pieces on being hammered. जब आप इस पर हथौड़ी मारेंगे तो ये फ्लैट हो जाएगी या ये टुकड़ों में टूट जाएगी। तो बच्चों ये become flat, it will become flat, ठीक है। ऐसी कॉल को ये क्या होगा, it will be broken into pieces. Aluminium wire it will become flat, ठीक है। Copper wire it will become flat. तो ऐसे ही आपको ये करने हैं, मैं सारे नहीं बताऊंगी, आपको करने हैं तभी आपकी नॉलेज गेन होगी आपको, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग आप फिर लॉन्ग टाइम मेमोरी में रहता है जब आप खुद से करते हैं कोई क्वेश्चन। तो ये हम आगे पढ़ते हैं। Usually most metal get flattened on being hammered without breaking. सामान्य तौर पर अधिकतर मेटल जो है वो फ्लैटेंड हो जाते हैं, मतलब चपटे हो जाते हैं जब आप उन पर बिना मतलब हथौड़ी मारते हैं तो वो टूटते नहीं हैं, चपटे हो जाते हैं। This property of metal is known as malleability, या घात वर्धनीयता का गुण कहलाता है धातु का। Non metal get broken into pieces on being hammered, और नॉन मेटल चीज़ें जो होती हैं वो क्या होती हैं, वो टूट जाती हैं। Non metals are brittle in nature.
ठीक है therefore we can say that metal are hard इसलिए हम कह सकते हैं कि धातु जो होती हैं हार्ड होती हैं, कठोर शाइनी कुछ शाइनी होती हैं डक्टाइल्स होती हैं, तन्यता भरी एंड मेलेबल घातवर्तनीय। Some example of metals are copper iron aluminium calcium magnesium gold silver etcetera कुछ धातुओं के उदाहरण हैं, जैसे तांबा हो गया, ठीक है लोहा हो गया, एल्यूमिनियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोना चांदी हो गया। Sulphur, carbon, oxygen, phosphorus are some example of non metals. और नॉन मेटल्स के कौन से उदाहरण है? सल्फर हो गया, कार्बन ऑक्सीजन हो गया, फॉस्फोरस हो गया। ठीक है बच्चों, अब देखिए क्वेश्चन आंसर देखते हैं। Answer the following question. First question है, name any two metal that can be easily cut with a knife. ऐसे दो धातु के नाम लिखने हैं आपको जो आसानी से चाकू से कट जाते हैं। तो आंसर नंबर वन में लिखेंगे आप sodium and potassium. Okay students, question two है आपका, name a metal which is found in liquid state at room temperature. आपको एक धातु का नाम बताना है जो रूम टेम्परेचर पर लिक्विड फॉर्म में पाई जाती है, तो आप लिख देंगे मरकरी। ये आंसर नंबर टू है आपका, मरकरी, ठीक है, जो थर्मोमीटर के अंदर होती है। थ्री देखेंगे question number three, what is ductility. तो पहले इसका आंसर देखते हैं, डक्टिलिटी क्या होती है, यहाँ पर बताई हुई है हमें। तो देखिए यहाँ से आप लिखेंगे answer three, the properties of metals by which that can be drawn into the thin wire. धातु का गुण जिसके द्वारा उसे खींचकर पतले तार में बदला जा सकता है या उसको पतले तार में खींचा जा सकता है किसी धातु को, उसका ये गुण तन्यता कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल कॉपर को खींचा जा सकता है, गोल्ड, सिल्वर और आयरन को भी खींचा जा सकता है तार में, है ना, तार में कन्वर्ट किया जा सकता है। Which metal would you prefer to make wire, कौन सी धातु को आप तार बनाना पसंद करेंगे या अधिक पसंद करेंगे, प्रीफर मीन्स। तो मैंने लिख दिया कॉपर, आप कॉपर या एल्यूमिनियम कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, name two metals that are malleable in nature. आपको दो धातु लिखनी है जो प्रकृति में आघातवर्तनीय है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे आंसर नंबर फोर में क्या लिखेंगे हम, कॉपर एंड एल्यूमिनियम। इसका आंसर क्या हो गया, कॉपर एंड एल्यूमिनियम, इनमें आघातवर्धनीयता होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव है बच्चों, write one use of aluminium metal. आपको एल्यूमिनियम मेटल का कोई एक यूज़ लिखना है तो इसका आंसर आप लिख देंगे यहाँ पर answer number five, for making wire means aluminium का यूज़ कहाँ होता है, फॉर मेकिंग वायर, तार बनाने के लिए। मेकिंग फॉइल, ठीक है, उसके लिए भी होता है, लेकिन आप बस इतना लिख दीजिए, वन ही पूछा है तो आपकी worksheet सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.